Namaskar Dosto, इस वीडियो में जानेंगे JSSC यानी Jharkhand स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से निकाले गए Jharkhand Police Constable के उनचास सौ उन्नीस पोस्ट की वैकेंसी, जिसे अंग्रेजी में Jharkhand Constable Competitive Examination तथा Hindi में jharkhand आरक्षी प्रतियोगिता परीक्षा के नाम से जाना जाता है। इस Form को Online kaise bharen, इसका रजिस्ट्रेशन से लेकर के payment तथा फोटो सिग्नेचर अपलोड करके Form को फाइनल सबमिट एक ही दिन में kaise karen, इसका कंप्लीट जानकारी आपको step-by-step guide के साथ बताने वाला हूं। तो अगर आप भी Jharkhand Police Constable के इस Form को Online भरना चाहते हैं तो वीडियो को पूरी अवश्य देखें, क्योंकि इस Form को भरने को लेकर के बहुत सी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में विस्तार पूर्वक बताया गया है, जिसे देखकर और समझकर आप भी JSSC की Jharkhand Police Constable की Form को बिना गलती किए Online भर सकते हैं। तो आइए बिना देर किए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और जानते हैं इसका पूरा process. तो दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले J S S C dot N I C dot in की Official Website पर आना है, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पे आपको Application Form Apply का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको Online Application for JCCE 2023 वाले ऑप्शन को देख लेना है और उसके बगल में Apply नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे आप इस पेज पर आ जाएंगे। और यहाँ पे इस Application का लास्ट डेट कब है इसके बारे में पूरी जानकारी आप यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको Apply Online का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है, जिससे ये वाली पेज ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन में एप्लीकेंट फर्स्ट नेम मतलब आवेदक का पहला नाम लिखना है यहाँ पे, और उसके बगल में लास्ट नेम वाले ऑप्शन में उसका लास्ट नेम यानी सर नेम जो भी है उसे आपको लिखना है। और फिर उसके बगल में एप्लीकेंट फुल नेम वाले ऑप्शन में उसका पूरा नाम को आपको यहाँ पे लिखना है। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के ज़रिए आपको समझा रहा हूँ। और उसके नीचे मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन में सबसे पहले आपको अपना साल, फिर महीना तथा डेट को सेलेक्ट कर लेना है। और फिर यहाँ पे आपको फादर नेम में उसके पिताजी का पूरा नाम लिखना है और फिर मदर नेम में आवेदक का माँ का पूरा नाम लिखना है जो उसके मैट्रिक के सर्टिफिकेट में है, उसी के हिसाब से पूरी डिटेल को यहाँ पे डालना है। और उसका नाम, date of birth, mobile number, email ID इत्यादि चेंज नहीं होगा, इसलिए अच्छी तरह से कंफर्म कर लें तभी डालें। उसके बाद जेंडर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करें, फिर मोबाइल नंबर में आवेदक का मोबाइल नंबर डालें और कंफर्म मोबाइल नंबर में उसी मोबाइल नंबर को कंफर्म करके डालें और उसके नीचे आधार नंबर वाले ऑप्शन में आवेदक का आधार नंबर को यहाँ पे डाल लें। फिर ईमेल आईडी में आवेदक का ईमेल आईडी को डालें और कंफर्म ईमेल आईडी को उसी ईमेल आईडी को दोबारा से डाल के कंफर्म करें। फिर नेशनलिटी को यहाँ से चुनें और विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क वन में आपको कोई एक पहचान चिन्ह को डालना है। आवेदक का जो भी पहचान चिन्ह है उसे आप यहाँ पे डालें और फिर यहाँ पे आपका विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क टू कोई एक दूसरा पहचान चिन्ह है तो उसे आप डालें या फिर इसे आप छोड़ भी सकते हैं, एक ही पहचान चिन्ह आप डाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे देखिए रेड कलर का स्टार नहीं लगा हुआ है। जिस भी ऑप्शन में रेड कलर का स्टार लगा हुआ है उसे डालना आपको जरूरी है। और उसके नीचे में आपको option for language paper two के ऑप्शन में क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएगा, इनमें से जिसे भी आप पेपर टू का लैंग्वेज रखना चाहते हैं उसे आपको सेलेक्ट करना है। फिर उसके बगल में मैरिटल स्टेटस में अपना मैरिटल स्टेटस डालें कि क्या आप शादीशुदा हैं, यदि है तो मैरिड करें, नहीं तो अनमेरिड करें। और अगर आप मैरिड को चुनते हैं तो यहाँ पे स्पोज नेम का ऑप्शन आता है और उसके बाद स्पोज नेम वाले ऑप्शन में आपको अपने जीवन साथी का नाम यहाँ पे लिखना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है तो यहाँ पे अदर इंफॉर्मेशन वाले ऑप्शन में वैकेंसी टाइप में आपको यहाँ पे रेगुलर, बैकलॉग और बोथ का ऑप्शन मिल जाता है। यदि आप रेगुलर वैकेंसी को सेलेक्ट करना चाहते हैं, यानी कि वर्तमान में जो अभी निकला है, जितने पद निकला है उतने पद के लिए भरना चाहते हैं तो आप रेगुलर को सेलेक्ट करें, या फिर आपने इसमें पहले भी Form भरे थे जिसका अभी पेंडिंग है, पिछले 2018 साल का कुछ इसमें है वैकेंसी बैकलॉग का, तो यदि आप उसका भरना चाहते हैं तो आप बैकलॉग को चुनें, या फिर इन दोनों में से भरना चाहते हैं यदि पुराने कैंडिडेट हैं जो कि बैकलॉग को भरे हैं और रेगुलर में भी आप भरना चाहते हैं तो बोथ वाले ऑप्शन को चुन सकते हैं। तो मैं यहाँ फिलहाल जिसका भर रहा हूँ रेगुलर के माध्यम से भरने वाला हूँ तो रेगुलर को सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है are you local resident of Jharkhand, मतलब आप jharkhand के रहने वाले हैं, तो यदि हैं तो यस करें, नहीं तो नो करें। फिर उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट को पूछा जाएगा तो आप यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट को चुन लें। उसके बाद उसके नीचे में आपका कैटेगरी का ऑप्शन आता है। दोस्तों कैटेगरी को सेलेक्ट करते हुए एक विशेष बात को आपको ध्यान में रखना है, आप जिस कैटेगरी को यहाँ से सेलेक्ट करते हैं उसी कैटेगरी से आपको जितने वैकेंसी निकला है उसे आप डाल सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर आप एसटी में आते हैं और एसटी को सेलेक्ट करते हैं तो एसटी का जो सीट है उसी को आप डाल पाएंगे। और फिलहाल एसटी की बहुत कम सीट निकाला गया है, तो यदि आप जनरल से भी डालना चाहते हैं तो जनरल को सेलेक्ट करके डाल सकते हैं, क्योंकि जनरल का सीट इसमें काफ़ी ज़्यादा निकाला गया है, उसे आप देख लें। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे एसटी को ही सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से देख लें। फिर यहाँ पे पूछा जा रहा है are you belong to primitive tribal, तो प्रिमेटिव ट्राइबल से यदि आप हैं, प्रिमेटिव ट्राइबल के अंतर्गत आते हैं, जो जनजाति आता है प्रिमेटिव ट्राइबल के अंतर्गत, उन जनजाति में आप हैं तो यस करें, नहीं तो फिर नो करें। उसके बाद are you ex serviceman, मतलब आप एक्स सर्विसमैन हैं, पहले आप काम कर चुके हैं किसी में, तो आप यस करें, नहीं तो फिर नो करें। फिर उसके बाद पूछा जा रहा है have you served in home guard of three year और एटलीस्ट सिक्स मंथ, मतलब आप इससे पहले होम गार्ड में सर्विस कर चुके हैं तीन साल या फिर कम से कम छः महीने तक, तो यदि कर चुके हैं तो यस करें, नहीं तो नो करें। उसके बाद उसके नीचे का ऑप्शन आपको do you claim reservation under sport quota, तो यदि आप स्पोर्ट कोटा के अंतर्गत Apply करना चाहते हैं तो यस करें, नहीं तो नो करें। और फिर स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आएँ तो यहाँ पे आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा जाएगा। तो यहाँ पे ये टेन लेवल से है, तो यहाँ पे मैट्रिक का आपको बोर्ड का नाम डालना है, जिस भी बोर्ड से आप मैट्रिक पास हुए हैं उसका नाम को डालें। उसके बगल में month and year of passing, मतलब जिस साल आप मैट्रिक पास हुए हैं उसका साल तथा महीना को आप यहाँ से चुन लें, जो कि आपके मार्कशीट में लिखा हुआ होगा नीचे में। उसके बाद आपका रिजल्ट स्टेटस में आपको पास वाले ऑप्शन को चुन लेना है यदि पास है तो, क्योंकि ये मैट्रिक पास वालों के लिए ही है। उसके बाद मैट्रिक का रोल नंबर आपका जो भी है उसे आप यहाँ पे डालें। और उसके बाद परसेंटेज ऑफ मार्क ओबिडेंट, इसमें आप मैट्रिक में कितने प्रतिशत अंक लाए थे उसे आपको यहाँ पे डालना है। और उसके बाद उसके नीचे स्क्रॉल डाउन करके आने पे यहाँ पे आपका एड्रेस का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको इस साइड में कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस का ऑप्शन मिलता है, तो वर्तमान पता आपका जो भी है उसे आप एड्रेस लाइन वन लाइन टू में लिखें। फिर आपको अपना विलेज या सिटी का नाम आप यहाँ पे लिखना चाहे तो लिखें। उसके बाद यहाँ से आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट करना है, फिर डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है और उसके नीचे पिन कोड वाले ऑप्शन में अपने एरिया का पिन कोड को लिखना है। यदि आपका वर्तमान पता और अस्थायी पता अलग-अलग है तो आप जो अलग पता है उसे आप यहाँ पे डाल लें, या फिर सेम है तो यहाँ पे सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे वही एड्रेस आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू एंड सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे आपने जो भी यहाँ पे Form भरे हैं उसका प्रीव्यू आपको दिख जाएगा। आप अच्छी तरह से एक एक करके सारी डिटेल को मिला लें, चेक कर लें कि आपके द्वारा दी गई सभी जानकारी सही है। उसके बाद पूरी चेक करने के बाद सबसे नीचे में आपको डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलता है, तो इसमें आपको यहाँ पे इस वाले बॉक्स में टिक करना है और यहाँ पे आपका जो कैप्चा आ रहा है उसे आपको यहाँ पे डालना है। और यदि आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका नीचे में एडिट रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर यदि आपके द्वारा दी गई सारी जानकारी सही है तो सबमिट एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। जिसके बाद यहाँ पे आपको फिर से वापस से रजिस्ट्रेशन नंबर तथा डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहाँ पे जो कैप्चा आया है उस कैप्चा को यहाँ पे डाल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे। और यहाँ पे आपने जो भी कैटेगरी सेलेक्ट किए हैं उस कैटेगरी से रिलेटेड जितने जगह पे सीटें हैं उस सभी का आपको यहाँ पे वैकेंसी का लिस्ट आपको दिख जाएगा। इसमें आपको प्रेफरेंस के आधार पर डालना है, जहाँ से आप एक नंबर में फर्स्ट चॉइस आप जहाँ से रखना चाहते हैं उसमें आपको एक चुनना है। उसके बाद दूसरे जगह जहाँ पे आप सेकंड चॉइस रखना चाहते हैं उससे आपको दो चुनना है। उसी तरह करके आपका जितने भी जगह के यहाँ पे वैकेंसी का लिस्ट है उन सभी को आपको चुनना है। आप इसकी सीट को एक बार देख ले कहाँ से कितना कितना सीट है और किसे आप प्राथमिकता देना चाहते हैं, और फिर उसी तरह से अपने हिसाब से एक एक करके सभी को सेलेक्ट कर लें। और फिर यहाँ पे वैकेंसी सबमिशन एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे यहाँ पे जो भी आपका Application का फीस होगा वो दिख जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पे मैं एसटी सीट से Apply कर रहा हूँ, तो एसटी का चार्ज जो है पचास रुपया है। यदि आप जनरल से कीजिएगा या फिर ओबीसी से कीजिएगा तो उसका चार्ज सौ रुपया आपको कटेगा। तो पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बिलिंग इंफॉर्मेशन की डिटेल डालना है और उसके नीचे आपको payment इंफॉर्मेशन में बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, जो कि पहले सिर्फ नेट बैंकिंग ही शो होता था, मगर अब इसका अपडेट आ गया और इसमें आपको credit card, debit card, net banking तथा यूपीआई का भी ऑप्शन मिल जा रहा है। और इसमें पहले तीन दिनों का टाइम लगता था, तो अब आपका एक ही दिन में पूरा Form कंप्लीट फिलअप हो जा रहा है। तो यहाँ पे बिलिंग इंफॉर्मेशन को आप डालें, billing name, address, zip code, फिर यहाँ पे city, state, country, mobile number, email ID इत्यादि डालने के बाद यहाँ पे आप जिस भी माध्यम से payment करना चाहते हैं उसे चुनें। तो मैं फ़िलहाल आपको यूपीआई के माध्यम से payment करके दिखाने वाला हूँ। तो यूपीआई वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूं और उसके बाद यहां पे आप पे विथ यूपीआई क्यूआर कोड को स्कैन करके भी कर सकते हैं, या फिर नीचे में आप यूपीआई आईडी को डाल करके भी इसका payment कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे क्यूआर कोड को स्कैन करके पे करने वाला हूं, तो जनरेट क्यूआर कोड पर क्लिक करता हूं, जिससे यहां पे आपका टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगा। अब आप इसे फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम यूपीआई, कोई भी यूपीआई ऐप से इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लें और वहां से payment कर दें। जैसे आपका payment सक्सेस होगा, यहाँ पे ऑटोमेटिक फोटो तथा सिग्नेचर अपलोड की पेज खुल जाएगा, तो यहाँ पे देखिए फोटो में आपका जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी फाइल में होना चाहिए और फाइल का साइज आपका 20 केबी से 50 केबी तक होना चाहिए फोटो में। तो आप फोटो को स्कैन करके रख लें और फिर चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और जिस भी फोटो को आप अपलोड करना चाहता है उस फोटो को आप चुनें और फिर अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। तो यहाँ पे देखिए फोटोग्राफ अपलोडेड सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। इस पर आपको ओके करना है और जिससे उसका फोटो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। और फिर सिग्नेचर वाले में भी आपका जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी फाइल होना चाहिए और उसका साइज पाँच के बी से लेके बीस के बी तक होना चाहिए। तो पाँच से बीस के बी के बीच में स्कैन करके रख लें और चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करें तथा सिग्नेचर को आप सेलेक्ट करें और फिर अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। तो यहाँ पे सिग्नेचर अपलोडेड सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। इस पर आपको ओके करना है और जिससे आपका सिग्नेचर यहाँ पे दिख जाएगा। मैंने इस सिग्नेचर को ब्लर कर दिया हूँ। उसके बाद फाइनल सबमिशन एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपका कंप्लीट Form फिलअप हो जाएगा और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ ऊपर में आपका नाम दिख जाएगा और फिर यहाँ पे देखिए आपका प्रिंट Application का ऑप्शन आ रहा है। तो प्रिंट Application वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे आपके Application Form यहाँ पर खुल जाएगा। स्क्रॉल डाउन करके इसमें आपको नीचे आना है और सबसे नीचे में आपको प्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप इसका प्रिंट आउट निकाल लें या फिर पीडीएफ में सेव करके रख भी सकते हैं। तो दोस्तों यह था JSSC की Jharkhand police competitive examination form को Online भरने की पूरी प्रक्रिया। कैसा लगा आपको यह वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आया तथा उपयोगी लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। हमसे जुड़े रहिए इसी तरह की और भी उपयोगी वीडियो को देखने के लिए। जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।